ये घटना पावर शटडाउन प्रक्रिया से संबंधित है जहां ड्रिल मशीन का फिल्ड स्विच ड्रेग लाइन ब्लास्टिंग के लिए शिफ्ट करना था इलेक्ट्रीशियन ने सुपरवाइजर के कहनी पर शटडाउन की प्रक्रिया को बाईपास करते हुए कंट्रॉल स्विच से एक का पावर कट कर दूसरे इलेक्ट्रीशियन को इशारा किया कि पावर कट गया है दूसरे इलेक्ट्रीशियन ने कन्फरमेशन मिलने पर उसने फिल्ड स्विच में काम करने से पूर्व उसे डिस्चार्ज कर दिया दरसल इस field switch का power ना कटे होने की कारण सब station से अर्थ लीकेज ट्रिप कर गया और power कट गया जो electrician इस field switch में लगे थे उन्होंने सोचा की power कटा हुआ है और उन्होंने केबल खोलनी की प्रक्रिया शुरू कर दी चुकि सब station से power trip करने से drag line machine का भी power कट गया था तब drag line machine से टीरेंस मिलनी पर SBA ने सब station से power charge कर दिया power station से charge करते ही उस field switch में भी power आ गया जिसकी shifting की प्रक्रिया में electrician और helper लगे थे power charge होते ही इस field switch में आवाज के साथ तेज spark और flash हुआ जिसमें electrician एवं helper के हाथ में burn injuries आई परंतु दोनों बच गए ध्यान रखें shutdown प्रक्रिया कभी भी bypass ना हो shutdown की प्रक्रिया lock out और tag out को अपनाए feeder की numbering, pole, field switch एवं control switch पर अवशे लखें एवं machine का नाम भी field switch एवं control switch में लिखा जाए जिससे इस तरह की गलती ना हो PPE का पूरी तरह पालन करें सब स्टेशन से किसी भी feeder के fault में ट्रिप करने पर उस feeder से संचालेट सभी मशीनों से clearance लेने के बाद ही पुनाद चार्ज किया जाएगा सुरक्षा नियमों का करें सम्मान ना होगी दुर्गटना ना होगा कोई नुक्सा